Total charge of depreciation and maintenance of assets on the profit and loss account will be uniform under. अब यहाँ पर हमें बताया गया है कि जो भी हमारे डेप्रिसिएशन का जो टोटल चार्ज हमने लगाया था उसकी मेंटेनेंस में असेट्स की, वो हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में के मतलब कहाँ पर उसको एक समान दिखाया जाएगा, वो कहाँ पर एक वैल्यू होगी, हमें वो बताना उस मेथड के अंदर। तो देखिए यहाँ पे डिफरेंट मेथड दिए हुए हैं, आपने डेप्रिसिएशन चैप्टर किया होंगे, वहां पर क्वेश्चंस करे होंगे, तो ये सारे मेथड्स आपने पढ़े होंगे। फर्स्ट देखिए यहाँ पर है हमारा straight line method. Straight line method, diminishing balance method, annuity method and depreciation fund method. तो देखिए यहाँ पर आप हम पहले एक एक, एक करके इन सारे मेथड्स को पढ़ लेते हैं। देखिए स्ट्रेट लाइन मेथड में क्या होता है, एक वैल्यू निकाली जाती है और हर महीने या हर छह महीने में वही वैल्यू उसकी असेट्स की यूज की जाएगी, ठीक है। वही जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने पहले साल निकाली पाँच हजार रुपये, तो दूसरे साल भी पाँच हजार रहेगी, तीसरे साल भी पाँच हजार रहेगी और चौथे साल भी पाँच हजार रहेगी, ठीक है। फिर आता है diminishing balance method. Diminishing balance method में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अभी मैंने आपको ऊपर एग्जाम्पल बताया था पाँच हजार है, तो डिमिनिशिंग मेथड में क्या होगा, जैसे असेट्स थी हमारी चालीस हजार की, पाँच हजार हमने डेप्रिसिएशन लगाया उस पर। फॉर एग्जाम्पल है पाँच हजार, पाँच हजार इतना परसेंट होता नहीं है, पाँच सौ होगा, लेकिन आप पाँच हजार मान लिए तो जैसे चालीस हजार में से पाँच हजार आपने माइनस किए तो कितना बचा आपके पास, पैंतीस। तो जो सेकंड ईयर होगा वहां पे पैंतीस हजार पर डेप्रिसिएशन लगेगी, ना कि वो पाँच हजार वाली होगी। यानी कि हर साल उस जो भी असेट्स का बैलेंस होगा उस पर डेप्रिसिएशन लगाई जाएगी। एन्युटी मेथड, एन्युटी मेथड के अंदर एक एन्युटी टेबल होती है जिसको फॉलो करके वहां पे उसकी असेट्स की जो डेप्रिसिएशन है वो निकाली जाती है। एक एन्युटी टेबल होती है और इसमें जो भी अमाउंट निकल कर आता है उससे मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। एन्युटी टेबल में एक वैल्यू होगी, उस वैल्यू को हम लेते हैं और साथ ही साथ उस वैल्यू से जो भी असेट्स की टोटल वैल्यू होगी उसमें मल्टीप्लाई करके एक हमारी वैल्यू निकल कर आएगी जिसको हम डेप्रिशिएबल वैल्यू बोलते हैं, उसको हम शो करते हैं अपने अकाउंट्स में, ठीक है, डेप्रिसिएशन अकाउंट में। फिर आता है डेप्रिसिएशन फंड मेथड। अब देखिए डेप्रिसिएशन फंड मेथड, यहाँ पर एक फंड क्रिएट किया जाता है जिसको सिंकिंग फंड के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर क्या होता है, हर साल एक फंड क्रिएट कर दिया जाता है और इसमें ये देखा जाता है कि अगर हम इस जगह अपनी बहुत सारी संपत्ति ऐसी होती हैं, मूल्यवान संपत्ति, जैसे कि एक टाइम के बाद वो खत्म होती ही होती हैं, तो वो ये सोच कर चलते हैं कि एक समय बाद जब ये खत्म हो जाएंगी तो हमें नई संपत्ति खरीदनी पड़ेगी, नई असेट परचेस करनी पड़ेगी, तो उस समय इतना पैसा कहाँ से आएगा, तो वो पहले से ही उसमें इन्वेस्ट करते रहते हैं थोड़ा-थोड़ा करके, जिससे कि अगर जब इसकी वैल्यू जीरो हो तो हम एक नई असेट्स परचेस कर लें इस फंड में जो भी हमने इन्वेस्ट किया है वहां से पैसा लेकर, ठीक है।
तो डेप्रिसिएशन फंड वहाँ पे क्रिएट किया जाता है। तो यहाँ पर ये सारे मेथड आपने पढ़ लिए। अब आपको बताना है कि यहाँ पर जो रख रखाव में एक समान वैल्यू कहाँ पर होगी। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि एक वैल्यू जो फॉलो की जाती है वो की जाती है स्ट्रेट लाइन मेथड में। नाम से भी इजीली यहाँ पे समझ में आ रहा है। स्ट्रेट लाइन मतलब एक स्ट्रेट वैल्यू है जो हर साल हमें वही वैल्यू यूज करनी है, ठीक है। बाकी सारी तीनों मैंने आपको समझाई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the amount of depreciation provided in the sinking fund method when compare to annuity method is. अभी मैंने आपको ये एन्युटी एंड सिंकिंग फंड दोनों डिस्कस किए थे, तो आपको ये बताना है कि जो अमाउंट है डेप्रिसिएशन का सिंकिंग फंड के अंदर अगर वो एन्युटी से कंपेयर किया जाए तो वो क्या रहता है, हाई रहता है, लो रहता है, इक्वल होता है या फिर अनप्रिडिक्टेबल है। तो देखिए अगर हम बात करें सिंकिंग फंड मेथड में जो डेप्रिसिएशन का अमाउंट होता है एन्युटी के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसकी वैल्यू कैसी होगी, इसकी वैल्यू लो होती है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि एन्युटी में क्या होता है, एक वहाँ पर टेबल फॉलो की जाती है, एन्युटी टेबल जिसको बोलते हैं, उसके अकॉर्डिंग निकाला जाता है। जबकि सिंकिंग फंड में क्या होता है, जो प्रॉफिट होते हैं उनमें से कुछ अमाउंट जो हमारे इन्वेस्ट कर दिया जाता है एक फंड में और उस अमाउंट को यहाँ पर शो किया जाता है एज इंटरेस्ट या हम बोल सकते हैं एज अ डेप्रिसिएबल वैल्यू। तो इसकी जो अमाउंट होता है वो एन्युटी टेबल से हमेशा कम रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर लोअर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अभी हम थ्योरी भी डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हम डिटेल में इनको पढ़ेंगे कि क्या-क्या कैसे-कैसे सारी चीजें यहाँ पे कैलकुलेट की जाती हैं और किस तरह से यहाँ पर डेप्रिसिएशन निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, depreciation on fix asset is. अब फिक्स असेट पर डेप्रिसिएशन जो होता है वो हमारा क्या कहलाता है, a source of fund, an application of fund, on flow of no flow of fund या फिर नन ऑफ the above. तो देखिए अगर हम फिक्स असेट पर डेप्रिसिएशन निकालते हैं तो यहाँ पर ये ना तो कोई सोर्स ऑफ फंड है क्योंकि यहाँ से हमें कोई भी फंड जनरेट नहीं हो रहा, ठीक है। एन एप्लीकेशन ऑफ फंड, अब यहाँ पर किसी फंड का कोई यूज भी नहीं हो रहा क्योंकि यहाँ पर तो हम एक तरह से बस एक रिकॉर्ड करके चल रहे हैं कि इतने टाइम पीरियड तक हमारी वैल्यू जो है इस असेट की जीरो हो जाएगी या फिर कम हो जाएगी, हमें दूसरी परचेस करनी पड़ेगी। एक अंदाजा लग जाता है कि इतने टाइम पीरियड बाद हमें एक मशीन परचेस करनी है, ठीक है। यहाँ पर उस कोई फंड का हम यूज नहीं कर रहे हैं। नो फ्लो ऑफ फंड, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है क्योंकि यहाँ पर जो असेट है उसकी बस हमने उसकी लाइफ के अकॉर्डिंग, जो भी उसकी लाइफ है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे डेप्रिसिएशन निकाल लेते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि कितने टाइम बाद इसकी क्या वैल्यू रहेगी। यहाँ पे फंड का कुछ भी लेना देना नहीं है, ना हमारे पास फंड जनरेट हो रहा है और ना ही हमारे पास से कहीं फंड इन्वेस्ट हो रहा है या फिर यूज हो रहा है, ठीक है। तो ये नो फ्लो ऑफ फंड यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है profit on loss, profit on the sale of furniture in an non profit organisation is to be shown on the, यानी कि किसी भी फर्नीचर को सेल करने से कोई प्रॉफिट हुआ है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में तो वो कहाँ दिखाया जाएगा? Credit side of profit and loss account, credit side of income and expenditure account, receipt side of receipt and payment account या फिर asset side of balance sheet. तो यहाँ पे प्रॉफिट की बात की जा रही है, प्रॉफिट हुआ है फर्नीचर को सेल करने से। तो देखिए ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हम ये सारी एंट्रीज कर रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा इनकम। फर्स्ट यहाँ पर हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर की बात करेंगे। देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यहाँ पे बिल्कुल प्रिपेयर नहीं किया जाता तो ये कट गया। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की यहाँ पर बात नहीं की जा रही है और ना ही ये यहाँ पर बैलेंस शीट की बात की जा रही है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ प्रॉफिट हुआ है उसके ट्रीटमेंट की पूछी जा रही है, तो वो हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर के क्रेडिट साइड में शो किया जाएगा और अगर यहाँ पर लॉस होता है और डेबिट साइड में जाता हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following items will not appear in the balance sheet of a club. अब इसमें से कौन सा आइटम जो है वो अपीयर नहीं होगा या फिर दिखाया नहीं जाता है बैलेंस शीट में। Subscription receipt for the next year, यानी कि एडवांस में आपने रिसीव किया है क्या वो, subscription receipt for the current year, subscription not receipt for the current year और आउटस्टैंडिंग सैलरी, इसमें से कौन सा जो है वो अपीयर नहीं होगा बैलेंस शीट में। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कौन सा आइटम यहाँ पर नहीं दिखाया जाएगा, तो यहाँ पर बात की जा रही है सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है करंट ईयर में, वो यहाँ पर नहीं दिखाया जाएगा क्योंकि वो हमारा कहाँ पर दिखा जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में करंट ईयर का। और अगर यहाँ पर बात की जा रही है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, ये तो दिखाया जाता है, और सब्सक्रिप्शन नॉट रिसीव्ड, रिसीव ही नहीं हुआ तो ये तो बिल्कुल ही हट गया। आउटस्टैंडिंग सैलरी, सैलरी की यहाँ पर बात नहीं की जा रही यहाँ पर, इसलिए ऑप्शन जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है वो हो जाएगा subscription receipt for the current year, ये नहीं दिखाया जाता है। सब्सक्रिप्शन अगर नेक्स्ट ईयर का होता है तो वो दिखाया जाता है, और सी और डी तो हमारे ऑप्शन ही गलत हैं, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है interest on investment received rupees 500 which includes rupees 100 in respect of interest accrued in the preceding year, what amount will be posted in the income and expenditure account। यानी कि जब हमारा इन्वेस्टमेंट किया गया था तो उस पर पाँच सौ रुपये का क्या है इंटरेस्ट रिसीव किया गया, और जो इंटरेस्ट अक्रूड थी सौ रुपये की प्रीसीडिंग ईयर की, वो भी इसके संग इंक्लूड थी, और अब कितना amount income and expenditure account में दिखाया जाएगा, यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो देखिए जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है उसमें केवल किस तरह की चीजें इंक्लूड की जाती हैं, करंट ईयर की, प्रीवियस ईयर की, नेक्स्ट ईयर की इसमें इंक्लूड नहीं की जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि पाँच सौ रुपये उसने रिसीव किए, जिसमें से सौ रुपये उसके कहाँ थे, प्रीसीडिंग ईयर के थे। तो पाँच सौ में से यहाँ पर हंड्रेड जो है माइनस कर दिया जाएगा, बचा हमारे पास कितना, चार सौ। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, फोर हंड्रेड रुपीज जो है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Receipt and payment account is, अब जो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट है वो हमारा किस तरह का अकाउंट है ये बताना है। Real account, personal account, capital account या फिर नॉमिनल अकाउंट। तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की बात करें तो यहाँ पर देखिए ये हमारा एक तरह का रियल अकाउंट होता है। इसके अंदर कैश कितना हमने रिसीव किया ये दिखाया जाता है, कितना हमने पेमेंट किया ये दिखाया जाता है। और ये आप सबको पता है कि जो कैश होता है वो भी हमारी एक तरह की रियल अकाउंट की ही आइटम होता है, वो भी रियल अकाउंट ही कहलाता है। तो यहाँ पर जो हमारा रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट है वो हमारा रियल अकाउंट कहलाएगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा रियल अकाउंट जिसको हम बोलते हैं वस्तु व्यक्तिगत रियल अकाउंट का मतलब यहाँ पर एक तरह से वास्तविक खाता हो गया, वास्तविक खाता बोला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। In holding companies dividend received out of profit of the subsidiary company must be. अब इन होल्डिंग कंपनी की बात करें, in holding company dividend receive, dividend हमारे रिसीव हुआ है out of profit of subsidiary company, यानी जो सब्सिडरी कंपनी का जो प्रॉफिट है उससे डिविडेंड रिसीव हुआ है होल्डिंग कंपनी में, तो वो उसको किस तरह से ट्रीट किया जाएगा। देखिए डेबिटेड टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट, यानी कि डेबिट किया जाएगा इन्वेस्टमेंट अकाउंट में, credited to investment account, debited to revenue account या फिर क्रेडिटेड टू रेवेन्यू अकाउंट। तो देखिए यहाँ पे होल्डिंग कंपनी के डिविडेंड रिसीव किया है उससे सब्सिडरी कंपनी के प्रॉफिट से, तो यहाँ पे जो भी हमारी कंपनी होगी होल्डिंग कंपनी की जो सहायक कंपनी है उससे इस तरह की अगर उसको उसके प्रॉफिट से उसको कोई पार्ट मिलता है तो वो यहाँ पर हमारा एज अ क्रेडिट किया जाएगा रेवेन्यू अकाउंट के अंदर। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, credited to revenue account. Investment यहाँ पे ये उसका इन्वेस्टमेंट नहीं है क्योंकि सब्सिडरी कंपनी में उसने पहले फर्दर वहाँ पे इन्वेस्ट किया था, उसके बाद उसे रिटर्न मिला है, तो वो एक तरह से वो उसका इन्वेस्ट नहीं है, वो उसका खुद का पैसा है। ऐसे ही ना ही क्रेडिटेड करेंगे ना ही डेबिट करेंगे, ये उसको क्या करेंगे, क्रेडिट कर देंगे रेवेन्यू अकाउंट, क्योंकि वहां से उसको वो रेवेन्यू जनरेट हुआ है। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Single entry system is defective because under this system. अब सिंगल एंट्री सिस्टम जो है हमारे डिफेक्टिव होती है इस सिस्टम में, क्यों, क्या कारण है कि सिंगल एंट्री सिस्टम हमारे डिफेक्टिव कही जाती है। Trial balance can not be prepared, क्या इसमें ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर नहीं किया जाता इसीलिए। Trading and P and L account can not be prepared, balance sheet can not be prepared, या फिर all these account, all these can not be prepared. तो देखिए अगर हम बात करें सिंगल एंट्री सिस्टम की, तो आपको पता है कि सिंगल एंट्री सिस्टम में सबसे बड़ी बात क्या होती है कि इसमें जो एंट्रियाँ होती हैं वो सिंगल होती हैं, जबकि हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट फॉलो किया जाता है, जो मेथड फॉलो किया जाता है, वो होता है हमारा डबल अकाउंटिंग सिस्टम या फिर डबल एंट्री सिस्टम, जिसके अंदर कोई भी आइटम हो उसकी एंट्रीज डबल साइड की जाती है, उसका डेबिट भी होता है और क्रेडिट भी होता है। तो सिंगल एंट्री सिस्टम में सिर्फ यही बात है कि यहाँ पर कोई भी अकाउंट इस तरह का प्रिपेयर नहीं किया जाता, फिर चाहे वो ट्रायल बैलेंस हो, trading and P and L account हो या फिर वो बैलेंस शीट हो। इसी कारण से यहाँ पर ये हमारे डिफेक्टिव मानी जाती है। तो ऑल ऑफ दीज हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये अकाउंट प्रिपेयर नहीं किए जाते हैं, इसी कारण हमारी सिंगल एंट्री सिस्टम को डिफेक्टिव सिस्टम कहा जाता है। ठीक है, तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Del Credere commission is paid to the agent for. अब जो हमारा डेल क्रेडियर कमीशन है, डेल क्रेडियर कमीशन आप समझते होंगे, इसको अभिकर्ता कोष प्रतिशोध कमीशन भी कहा जाता है। ये क्यों दिया जाता है? उसके हार्ड वर्क के लिए, मीटिंग इंसिडेंटल एक्सपेंस है, यानी कोई भी अ-, अ-, अचानक से कोई, अ, एक्सपेंस हो रहा है इसलिए, undertaking responsibility of payment from buyers, या फिर achieving targets of sales set by the principal. जो भी प्रिंसिपल द्वारा, जो प्रिंसिपल का मतलब यहाँ पर ये है कि जो भी उसने, अ, उसका प्रधान है या हेड है, उसने जो सेट किए हैं वहाँ पर टारगेट बनाया है, वो अचीव करने पर उसके लिए दिया जाता है। तो क्या पर्पस है कि डेल क्रेडियर कमीशन उसके एजेंट को दिया जा रहा है? तो देखिए अगर हम डेल क्रेडियर कमीशन की बात करें तो डेल क्रेडियर कमीशन में ये इसलिए दिया जाता है कि जो भी रेस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो उसको ले ले, इसलिए डेल क्रेडियर कमीशन उसके एजेंट को दिया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, undertaking responsibility of payment from buyers. अब बायर से पेमेंट की पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे एजेंट की है कि पेमेंट टाइमली आ रहा है या नहीं, ये सिर्फ एजेंट को देखना है। इससे जो भी प्रिंसिपल है या फिर जो हेड है या जो, अ, जिसका वो सामान है, जिसने उस एजेंट को रखा है, उसकी कोई वहाँ पर रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर आ गई? एजेंट के ऊपर। इसलिए एजेंट को ये एक्स्ट्रा कमीशन दिया जाता है जिसको डेल क्रेडियर कमीशन कहा जाता है। मेन पर्पस इसका यही होता है कि प्रिंसिपल जो है वो इस, अ, छुट, अ, जो भी रिस्क है उससे बिल्कुल फ्री हो जाए, उसको इस बात की कोई टेंशन ना हो कि पेमेंट टाइमली आ रहा है या नहीं, ये सारा काम देखना फिर एजेंट का काम हो जाएगा। ठीक है।
तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, आई होप ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर है, undertaking responsibility of payment from buyers. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। When company reserves part of its capital to be called up at the time of winding up, it is known as. अब हमें बताना है कि एक कंपनी है जिसकी जो उसकी कैपिटल है वो उसने वाइंड अप के लिए सुरक्षित करके रखी है कि वाइंड अप में इसका एक पार्ट हम अपनी कैपिटल का तब यूज करेंगे, तो उसको क्या कहेंगे? Reserve capital, capital reserve, uncalled capital या फिर सब्सक्राइब्ड कैपिटल। तो देखिए अगर हम कोई भी कंपनी है वो अपने अपनी कैपिटल के कुछ पार्ट को फ्यूचर के लिए रखती है कि वो वाइंडिंग अप पे हमें यूज करना है, तो उसको बोलते हैं हम कैपिटल रिजर्व कैपिटल। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कैपिटल रिजर्व मैंने आपको बता दिया है, कैपिटल रिजर्व जो होता है वो हमारे जितने भी अगर हम बात करें जो एक्सपेंसेस होते हैं, कैपिटल लॉसेस होते हैं, उनके लिए बनाया जाता है capital reserve. Uncalled up capital हमारा ये आ, हमारे फ्यूचर के लिए ना हो कि अनकॉल्ड अप कैपिटल उस कैपिटल को बोलते हैं जो अभी तक हमने आ, मांगी नहीं है, लेकिन इसका ये पर्पस नहीं होता कि हम इसको फ्यूचर के लिए रखेंगे। ठीक है, और सब्सक्राइब कैपिटल वो होती है जिसको हमने सब्सक्राइब कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ पे फ्यूचर के लिए जो रखा जाता है वाइंडिंग अप के पर्पस से वो होता है हमारा रिजर्व कैपिटल। तो आई होप ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर है, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Over capitalisation can be redeem. अब ओवर कैपिटलाइजेशन जो होती है वो हमारी रिडीम की जाती है कब? By increasing the rate of interest on debenture, या फिर इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो भी हमारे डिवेंचर्स हैं उन पर जो रेट इंटरेस्ट दी जा रही है उनकी रेट इंक्रीज करके, बाय रिडेम्पशन ऑफ डिवेंचर यानी डिवेंचर को रिडीम करके, by issuing of bonus share, bonus share को इश्यू करके, या फिर by increasing the number of shares यानी कि जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं उनको इंक्रीज करके। तो ओवर कैपिटलाइजेशन हम कैसे करेंगे? तो देखिए ओवर कैपिटलाइजेशन की यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें, देखिए number by increasing the number of share, number of shares भले ही हम इनको इंक्रीज कर दें लेकिन हमारी कैपिटल उतनी ही रहनी है, तो ये ऑप्शन तो हमारा कट गया। By issue of bonus share, bonus share से क्या होगा, कैपिटलाइजेशन, ओवर कैपिटलाइजेशन नहीं होगा। यहाँ पर क्या होगा, बोनस शेयर आपको पता ही है क्यों दिए जाते हैं, बोनस शेयर्स दिए जाते हैं लिक्विडिटी को अपने बचाने के लिए। ठीक है, तो ये भी ऑप्शन यहाँ पे कट गया। By increasing the rate of interest on debentures, अब यहाँ पर आप डिवेंचर्स पे इंक्रीज कर देंगे इंटरेस्ट तो ये इससे ओवर कैपिटलाइजेशन नहीं होगा हमारा, तो ये भी ऑप्शन हमारा कट गया। राइट आंसर आएगा B, by redemption of debentures. अब हम डिवेंचर्स को रिडीम करा देंगे तो वहां पर हमारा ओवर कैपिटलाइजेशन हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है।
आई होप ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट पर। अब देखिए प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट का मतलब क्या होता है हमें ये बताना है। ऑप्शंस हैं dividend declared but not claim by share holders, second option है non declaration of dividend in any year, यानी कि कोई भी डिक्लेरेशन नहीं किया है डिविडेंड का। Profit earn from illegal sources and employed in business. Fourth option है retaining the earnings of business for future expansion programme. अब देखिए यहाँ पे प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट की बात की जा रही है, तो प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है, dividend declared but not claimed by share holders. तो इससे प्लॉइंग बैक का हमारा कोई मतलब नहीं निकल रहा। यहाँ पर तो सीधे सीधे ये बताया जा रहा है कि डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया लेकिन शेयर होल्डर्स ने नहीं लिया है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन में बता रहा है कि उन्होंने कोई डिक्लेयर, डिक्लेयर ही नहीं करा अपना डिविडेंड किसी साल, तो ये भी यहाँ पर प्लॉइंग बैक की बात नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है profit earn from illegal source से, उसने इलीगल सोर्स से अर्न किया और उसको एम्प्लॉय कर दिया बिजनेस में, तो इससे भी हमारा प्लॉइंग बैक नहीं निकाला। प्लॉइंग बैक का मेन मतलब यहाँ पर होता है कि फ्यूचर के एक्सपेंशन के लिए हम अपने जो अमाउंट है, अपना जो प्रॉफिट है उसको हम बचा कर रखें कि हमें फ्यूचर में अपने बिजनेस को एक्सपेंस इतना एक्सपेंड करना है, इतना अपना बिजनेस बढ़ाना है, इसके लिए हमें पैसे चाहिए, तो हम अभी से उस पैसे को बचा के रखें। इसको बोला जाता है प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट, यानी कि लाभ को बचा कर चलना, लाभों का पुनर्विनियोजन करना, ये हमारा प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट कहलाता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, retaining the earnings of business for future expansion programme, यानी कि फ्यूचर के एक्सपेंशन प्रोग्राम के लिए अपने, अम, जो भी अर्निंग्स हैं उसको रिटेन करके रखना, बचा के रखना, ठीक है।
तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। होप यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह का डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। और वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।